आप देख रहे हैं MPCG Express News अगर आप हमारी खवरें YouTube पर देख रहे हैं तो सब्सक्राइब करें और Facebook पेज पर देख रहे हैं तो लाइक करें मद्य प्रदेश पटवारी संख तहसील साखा बंडा के पटवारियों ने आयुक्त महुदय भू अभी लेक के नाम तहसीलदार बंडा को ग्यापन सौपा ग्यापन में उलेक है कि सौंबार तथा गुरुवार को पटवारियों की ग्राम पंचाइक मुख्याले पर उपस्थिती सारा एप पर सार्थक मोड्यूल के माध्यम से ओनलाइन दर्च कराने के निर्देश जारी हुए थे प्रयोग के तौर पर प्रदेश की दो तहसीलों में शुरुवात की गई थी बंडा छेतर में दूर दराज के इलागों में इंटरनेट इवम नेटवर्क की समस्या रहती है वहां सार्थक एप पर उपस्थिती और चित्ती हीन है ऐसी समस्या में पीम सी एम निधी के कारे करने में पटवारियों को उत्पन हुई थी जिससे पटवारियों को तहसील में बैठकर काम करने पड़ रहा था नियालीन कारियों में प्रतिवीदन इस्थल जांच इवम करी 52 विभागों के कारेयों का समपाधन करना हूता है स्वास की अबकास के 77 रात्री के समय में भी करना पड़ता है काम इन कामों की प्रात्मिक्ता को छोड़कर सार्था केप पर उपस्थिती तर्क संगत प्रतीत नहीं होती लगभक तीन बर्षपूर पटवारियों को 73 सो रुप्या मोबाइल करने ही तु दिये गए थे इन मैंसे नवयुक्त पटवारियों को आज दिनांकता केहरासी प्रदाय नहीं की गई और पूर में दिये गए मोबाइल की वारंटी समाप्त हो चुकी है बर्तमान में प्रदेश के पटवारी महनत एवं लगन के साथ कारे कर रही है माद्य प्रदेश में राजश्च विभाग को प्रथम आने पर प्रदान मंत्री ने भी समानित किया इसके बाबजूद इस प्रकार के आदेश लागू करना पटवारियों के अन्यमागों से धिनान भटकाने का प्रयास प्रतेश कर रहना है प्रदाराज के जो गाओं है वहां पर पटवारी पदस्त हैं देहातों में वहां पर इंटरनेट कनेक्विटी नहीं है और वहां पर सार्था कैप माईडू लागू कर दिया गया है तो पटवारी में बहुत सारी समस्या उत्पन हो रही है कुछ काम यहां बंदा में सिकनना पड़ते हैं जैसे पीन किसान का सीहन का दूरदराज के लागओं ना बिजली उत्पन होती है उपलप धोती हो ना कनेक्टिविटी होती है इसलिए इंटरनेट प्रफोर्स समस्यावत पन हो रहे हैं इसलिए इसको सासन के पक्ष में, सासन की दुरूद में क्या पन दिया है और यदि सासन ने इमांगें सिग्र नहीं मांगें तो हम लोग चरहनबद तरीके आनदूरन करेंगी